राए राम राखन हित लागी बहुत उपाय की चलू तयागी लखी राम रुख रहत न जाने धरम धुरन धर धीर सयाने तबन रिप सिया लाई उरलीन हि अतिहित बहुत भाती सिख दीन हि कही बन के दुख दुसह सुनाए सास ससर पेतो सुख समुझाए सिया मनुराम चरन अनुरागा घरो न सोगम बनु बिसमुन लागा और रम सब ही सिया समुझाई कही कही बीपी नभी पति अधिकाई राजा ने इस परकार सी राम चंद्र जी को रखने के लिए छल छुड़कर बहुत से उपाई किये पर जब उन्होंने धर्म धुरंधर धीर और गुद्धिमान सी राम जी का रुक देख लिया और वे रहते हुए न जान पड़े तब राजा ने सीता जी को हिवय से लगा लिया और बड़े प्रेम से बहुत परकार की सिख्छा दी वन के दुख कह कर सुनाए फिर सास ससूर्त था पिता के पास रहने के सुखो को समझाया प्रन्तु सीता जी मन सी राम चंदर जी के चंदरों चरनों में अनुरक था इसले उन्हें घर अच्छा नहीं लगा और नवन भयानक लगा फिर और सब लोगों ने मन में विपतियों की अधिता बता बता कर सीता जी को समझाया